वेल्कुम बैक तो माई यूट्यूब चैनल आज हम करेंगे क्लास 11 की अकाउंट एंसी का चेप्टर नमबर 50 जिसका नाम है बैंक रेकंशलेशन स्टेटमेंट के प्रैक्टिकल कोशन का शुलूशन नमबर 6 तो कोशन नमबर 6 ते ही जो कोशन की शुरुआत होती है उसमें हम हमें वह भेलंज जोगाया प्लासा यूटर अब क्रेड़िट स्टेश्ल प्लास नमबर 592 तो मांबसे हमें दिखारी वेक्रियू में थान में रखना है बागी के सारा कंसेप्ट इम ही ए इस पर देबिट बैलंस उफ दिक्ए बुक को जो आपका लोजिक है वह सेम यह वे इसको इसके logic को समझ लेते हैं तो इसमें आपको क्या करना हुआ आपको cashbook के balance को कहा तक ले जाना है आपको passbook तक ले जाना है हमेशा बस ये logic धान में रखे कि आपको cashbook के balance को passbook तक ले जाना है जब भी भी आपको credit balance given हो passbook cashbook का और debit balance given हो cashbook का कहने का मतलब ही है कि अगर passbook का balance particular transaction पढ़के आप पता चल रहा है कि ज्यादा हो गया तो cashbook के amount को आप plus item में mention कर दीजेगा अगर आपको transaction पढ़के यह पता चलता है इसमें तो cashbook का balance कम हो गया है passbook का balance कम है as per the cashbook तो इसमें आपको क्या करना हो और cashbook के balance को passbook तक ले जाना है तो cashbook के amount को minus item में डालना होगा mention करना होगा बस इतनी सी बात को आप ध्यान में रखिए आपको कभी भी कोशन करने में problem नहीं होगी अगर आप यह कोशन करेंगे debit balance जब आपको गेवन हो या credit balance आपको गेवन हो cashbook का चलिए अब one by one शुरू करते हैं अपने आज के कोशन के solution को तो यह हमेंने question already note कर रखा है तो इसमें हम past transaction की bank reconciliation statement करके दिखाएंगे और हमे credit balance गिवन है जो कि 20,100 रूपीज है cashbook का चलिए तो सबसे पहले हमें यह mention करना है जो कि हमें given है कि cashbook of Mr. Sanjay Showa credit balance of rupees 20,100 ते हमें mention करें credit balance as per the cashbook और mention कर दिए minus item में 20,100 आप क्या करना है आपको पहले transaction given है the bank had paid fire insurance premium of rupees 550 which does not appear in the cashbook तो bank ने pay कर रहा है 550 rupees insurance premium के fire insurance premium के pay करें तो bank ने pay करें है तो पहले bank का balance क्या हो जाएगा पास्बुक का बेलनस काम हो जाएगा तो केश्बुक के बेलनस पास्बुक तक ले जाना है तो केश्बुक के बेलनस में भी आपको क्या करना होगा माइनस करना होगा तो इस particular amount को आपको माइनस item में लिखना होगा तो यहाँ पर mention करिए fire insurance note debitated माइनस item में mention कर दिजिए 550 रुपीज सेम इसी तरीके सब second transaction में कहा रखिये check for 25,000 issued during January but check for 18,500 were presented for payment तो check issue किया था 25,000 का January मन्त में January मन्त में 25,000 का check issue किया था पर show कर रहा है bank में 18,500 तो इसमें क्या हुआ कि भाई हमने issue कर रहा है मतला payment करी है हमने किसी को तो cash book में तो हमने उसी था में 25,000 माइनस कर दिया हूंगे पर pass book में तो 18,500 18,500 ही show कर रहा है इसका मतलब क्या हुआ कि इसमे पास book का balance ज्यादा show कर रहा है cash book के balance से cash book के balance का आप पास book तक ले जाना है तो आपको क्या करना होगा plus item में mention करना होगा क्योंकि pass book का balance ज्यादा show कर रहा है तो यहाँ पर mention कर ये check not presented for payment तो आपको 25,000 में से 18,500 माइनस करने होगे क्योंकि 25,000 का check था 18,500 तो reflect कर रहा है कितने का reflect नहीं कर रहा 6,500 का amount reflect नहीं कर रहा तो इसे plus item में mention कर दिजे तो हमारा क्या होगा cash or pass book का balance same हो जाएगा आप करते है next transaction जो पी है interest collected by bank 740 आप भी bank ने interest collect किया है मसला भी interest दिया है interest and dividend collected by bank और plus item में mention कर दिजे 740 रूपीज अब करते हैं next transaction जो की given है check of रूपीज 8,700 वर deposit into bank but check of 7,000 वर प्लियर till 31st January 2017 तो check जो है 8,700 का हमने bank में deposit कर रहा बढ़ जन्वरी मंत में 7,000 का issue कर रहा है bank में तो अब इस transaction को समझेगा जब 8,700 रूपीज का check हमने जब बाग deposit कर रहा है bank में तो हमने cash book में सबसे पहले note कर लिया भाई हमने 8,700 रूपीज जमा करा दिये bank में पर pass book में तो 7,000 री शो कर रहा है मतलब pass book का balance कम शो कर रहा है cash book से तो हमें cash book के balance को pass book तक ले जाना है जब आपको लिखना होगा डेपोजिट रैकली इंटु बैंक और प्लस आइटम का टोटल आएगा 7,816 और माइनस आइटम का आएगा 22,350 तो माइनस आइटम का टोटल ज्यादा है इसका मतलब हमारा हम जो calculate करके हमारे पास आएगा वो आएगा debit balance as per the pass book हमारा debit balance as per the pass book शो कर रहा है कितना दोनों को माइनस करेंगे 22,350 में से 7,860 को माइनस करेंगे तो आपके पास आएगा 14,490 यह आप उसकी amount के नीचे दिखाना होता है जो amount higher होता है तो 14,490 यह मैंशन करेंगे यह हमारा debit balance as per the pass book calculate हुआ है आया है I hope you like this video if you like this video please do subscribe this channel thanks for watching